Hello friends, welcome to my YouTube channel Commerce School. Last video में हमने किया था पार्टनरशिप डीड और आज मैं आपको बताऊंगी distribution of profit among the partners. तो डिस्ट्रीब्यूशन हमारा कैसे होता है पार्टनर्स में, जो प्रॉफिट हमारा होता है वो कैसे डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है in an agreed ratio. In an agreed ratio means जो कि उन, उन्होंने एग्रीमेंट किया है उस रेशियो में हम क्या करेंगे, जो प्रॉफिट होंगे उसको डिस्ट्रीब्यूट करेंगे। If partnership deed, PD means partnership deed, ये मैंने शॉर्ट फॉर्म लिखी है। तो अगर हमारा पार्टनरशिप डीड क्या है, साइलेंट है, तो उस केस में हमारा जो प्रॉफिट होगा वो कैसे हमारा डिस्ट्रीब्यूट होगा, इक्वली। ठीक है। If the partnership deed is silent then the firm's profit and losses are to be shared equally by the partners. अगर हमारा पार्टनरशिप डीड साइलेंट है तो हम इक्वली प्रॉफिट एंड शेयर को इक्वली हम क्या करेंगे, डिस्ट्रीब्यूट करेंगे। और अगर हमारा पार्टनरशिप डीड में हमने पहले से ही रेशियो डिसाइड कर रखा है तो फिर हम उस रेशियो में हम क्या करते हैं, प्रॉफिट को डिस्ट्रीब्यूट करते हैं। In sole proprietors profit and loss as ascertained by the P and L account. अभी अभी तक हमने क्या किया कि भी अभी तक हमने सोल प्रोप्राइटर के बारे में ही पढ़ा है, तो उसके अंदर हमारा क्या होता था, हम प्रॉफिट एंड लॉस को कैसे निकालते थे, एक पी एंड एल अकाउंट बनाते थे, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट बनाते थे और उसके थ्रू हम क्या निकालते थे, प्रॉफिट एंड लॉस। और फिर जो वो प्रॉफिट एंड लॉस हमारा निकल के आता था वो हम क्या करते थे, जो हमारा सोल प्रोप्राइटरशिप होता था उसकी कैपिटल में ऐड करके उसको हम कहाँ दिखाते थे, बैलेंस शीट में दिखाते थे। लेकिन इन केस ऑफ पार्टनरशिप हमारा क्या होता है, कुछ एडजस्टमेंट होती है जो कि हमें करनी पड़ती है। वे एडजस्टमेंट हमारे क्या है, जैसे इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग देना, उनको इंटरेस्ट ऑन कैपिटल देना, सैलरी देना पार्टनर्स को, तो ये सब हमारी क्या होती है, एडजस्टमेंट होती है जो हमें करनी पड़ती है। इस, इसके लिए हम क्या करते हैं, P and L appropriation account बनाते हैं। एक तरह से जो ये सारी एडजस्टमेंट होती है इनको किसके अंदर शो करते हैं हम, P and L appropriation account के अंदर। आपने अभी तक आपने इलेवेंथ क्लास में क्या पढ़ा, आपने इलेवेंथ क्लास के अंदर क्या फाइनल अकाउंट से प्रिपेयर करने सीखे। फाइनल अकाउंट्स के अंदर हमारा क्या होता था, ट्रेडिंग अकाउंट बनता था एक तो हमारा, उसके बाद हमारा क्या बनता था, पी एंड एल अकाउंट बनता था, ठीक है। और उसके बाद हम क्या बनाते थे, बैलेंस शीट बनाते थे। तो इलेवेंथ तक हमने सोल प्रोप्राइटरशिप के बारे में पढ़ा, तो इसलिए हम वहाँ पे क्या करते थे, ट्रेडिंग और पी एंड एल बनाया, पी एंड एल के थ्रू जो वही हमारा प्रॉफिट और लॉस जो निकल के आया उसको हमने बाद में बैलेंस शीट के अंदर कैपिटल में ऐड करके दिखा दिया। लेकिन अब हम क्या कर रहे हैं, पार्टनरशिप। पार्टनरशिप में क्या होता है, भाई दो, दो या दो से ज़्यादा बंदे होते हैं, तो इसलिए भी हमें उनको भी, कोई बंदा अगर भी फर्म के लिए काम कर रहा है तो उसको सैलरी भी देनी पड़ सकती है। अगर उन, उनकी जो कैपिटल होती है उस पर हमें इंटरेस्ट भी देना पड़ता है, या ड्राइंग अगर उन्होंने किया तो उस पर भी। तो उसके लिए मैंने भी क्या बताया आपको कि हम क्या करते हैं, पी एंड एल अप्रोप्रिएशन अकाउंट बनाते हैं। तो एक तरह से जो P and L appropriation account है वो हमारे किसके बीच में आता है, P and L account and balance sheet के बीच में हमारा क्या आता है, पी एंड एल अप्रोप्रिएशन अकाउंट, ठीक है।
तो P and L appropriation account की जो स्टार्टिंग है वो किस चीज़ से होती है, देखो यहाँ से हम देखते हैं। ट्रेडिंग अकाउंट से हमारा क्या निकलता है, ट्रेडिंग अकाउंट से हमारा निकलता है ग्रोस प्रॉफिट या फिर ग्रोस लॉस। उसको हम कहाँ ट्रांसफ़र करते हैं, उसको हम ट्रांसफ़र करते हैं पी एंड एल अकाउंट में, ठीक है। फिर पी एंड एल अकाउंट से हमारा क्या निकलता है, पी एंड एल अकाउंट से हम निकालते हैं नेट प्रॉफिट या फिर नेट लॉस। तो अब ये कहाँ जाएगा, क्योंकि अभी मैंने आपको क्या बताया कि हमारा पी एंड एल अप्रोप्रिएशन किसके बीच में आएगा, पी एंड एल अकाउंट और बैलेंस शीट के बीच में। तो यहाँ से जो हमारा नेट प्रॉफिट या नेट लॉस निकलेगा ये हमारा कहाँ आएगा, P and L appropriation account में। तो एक तरह से जो P and L appropriation account होता है वो हम किस केस में बनाते हैं, वो हम बनाते हैं पार्टनरशिप में। बेसिकली जो पार्टनरशिप फर्म होती है वो हमारा क्या बनाती है, P and L appropriation account बनाती है। और उसके अंदर ये सभी एडजस्टमेंट जो मैंने अभी आपको बताई, ये सभी एडजस्टमेंट हम करते हैं। और जो P and L appropriation account होता है उसकी स्टार्टिंग किससे होती है, जो पी एंड एल अकाउंट होता है ना उसके प्रॉफिट, उसके नेट प्रॉफिट या लॉस से एक तरह से उसको हम ट्रांसफ़र करते हैं P and L appropriation account के अंदर, ठीक है। तो <clears throat> हम कह सकते हैं कि P and L account is prepared to ascertain the profit and net profit and net loss, and P and L appropriation account is prepared to distribute the profit among the partners, ठीक है। तो पी एंड एल अप्रोप्रिएशन को क्यों बनाते हैं, पार्टनर्स के अंदर प्रॉफिट को डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए। तो इसके बाद अभी <clears throat> तो, तो एक तरह से हम कह सकते हैं कि जो profit and loss appropriation account है, जो हमारा profit and loss appropriation account है वो क्या है, is merely an extension है हमारा किसका, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट का of a firm. It shows how the profit are appropriated और डिस्ट्रीब्यूटेड। एक तरह से ये हमारा जो P and L appropriation account है ये क्या शो करता है कि हम जो प्रॉफिट है उसको किस तरह से डिस्ट्रीब्यूट करेंगे अमंग the partners. और ऑल एडजस्टमेंट, जितनी भी एडजस्टमेंट अभी अभी मैंने आपको बताई है, all adjustment in the respect of the partner salary, भी पार्टनर को सैलरी जो देनी है, पार्टनर्स को कमीशन देना है या फिर इंटरेस्ट ऑन कैपिटल देना, इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग देना, etcetera are made through this account. इस अकाउंट के थ्रू हम ये सब जो एंट्री है या ये जो एडजस्टमेंट है इनको हम करते हैं। और फिर इस तरह से हम कह सकते हैं, इस तरह से हमारा क्या होता है, पी एंड एल अप्रोप्रिएशन अकाउंट को हम प्रिपेयर करते हैं। तो ये हमारा क्या है अभी आगे, ये पी एंड एल अप्रोप्रिएशन जो अकाउंट है उसका फॉर्मेट दिया गया है, ठीक है। तो पी एंड एल अप्रोप्रिएशन अकाउंट की ये हमारी डेबिट साइड होती है और ये हमारी क्या है, क्रेडिट साइड होती है, ठीक है। और इधर ये क्या है, ये पर्टिकुलर ऐसे इसके अंदर हम ये फॉर्मेट बनाते हैं, ये हमारा पर्टिकुलर आता है, फिर हमारा क्या आता है अमाउंट, फिर हमारा पर्टिकुलर, फिर हमारा क्या आता है अमाउंट आता है, ठीक है। अभी मैंने आपको बताया था कि भी पी एंड एल अकाउंट के बाद एक तरह से पी एंड एल अप्रोप्रिएशन अकाउंट हम बनाते हैं, तो इसलिए हमारा जो इसको स्टार्ट हम करते हैं वो पी एंड एल जो अकाउंट होता है उसके प्रॉफिट या लॉस से स्टार्ट करते हैं। अगर हमारा लॉस है तो वो हमारा डेबिट साइड आएगा, और अगर हमारा पी एंड एल अकाउंट के अंदर प्रॉफिट हुआ है तो वो हमारा कहाँ आएगा, क्रेडिट साइड आएगा। अच्छा, एक बात और मैं आपको बता दूं कि जो हमारा पी एंड एल अप्रोप्रिएशन अकाउंट होता है ये हमारा क्या होता है, ये हमारा नॉमिनल अकाउंट होता है, ठीक है।
ये हमारा क्या है, नॉमिनल अकाउंट। तो इस पे हमारे जो नॉमिनल अकाउंट के रूल ही लगेंगे। अब नॉमिनल अकाउंट के रूल क्या है हमारे, आ, कि हम डेबिट करते हैं किस चीज़ को, जो भी हमारे ऑल एक्सपेंसेस और जो हमारे लॉसेज है, ठीक है, उसको हम डेबिट करते हैं और हम क्रेडिट करते हैं ऑल इनकम्स एंड गेन्स, ठीक है। तो इस पर हमारा ये रूल अप्लाई होगा कि हमारे जो भी हमारे एक्सपेंसेस होंगे, लॉसेज होंगे, उनको हम क्या करेंगे, डेबिट करेंगे, एक तरह से पी एंड एल अप्रोप्रिएशन अकाउंट के डेबिट साइड में दिखाएंगे, और जो भी हमारे जो इनकम और गेन्स होंगे उसको हम पी एंड एल अप्रोप्रिएशन की क्रेडिट साइड में दिखाएंगे। तो इस पे ये रूल लगेगा। तो वही मैंने भी आपको बताया कि अगर पी एंड एल अकाउंट में लॉस है तो उसको हम डेबिट, ये हमारा डेबिट में आएगा, अगर हमारा प्रॉफिट है तो ये हमारा क्रेडिट में आएगा। ये हमने ट्रांसफ़र किया है एक तरह से पी एंड एल अकाउंट से, ठीक है, पी एंड एल अकाउंट से लॉस या प्रॉफिट को इसको ट्रांसफ़र करेंगे। फिर इसके अंदर क्या आएगा, अभी इंटरेस्ट ऑन कैपिटल क्या है, इंटरेस्ट, अब यहाँ पे हमें बिजनेस और बिजनेसमैन, आपने इलेवेंथ क्लास में एक एंटिटी की होगी, बिजनेस कंसेप्ट एंटिटी, उसमें हमारा क्या होता है, एक बिजनेस और जो बिजनेसमैन होता है वे हमारे अलग अलग होते हैं, ठीक है। तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से हम इसके अंदर इसको लेके चलते हैं। हम बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू से लेके चलेंगे कि भी बिजनेस को हमारा क्या फ़ायदा हो रहा है या फिर नुकसान हो रहा है, उसके अकॉर्डिंग चलेंगे। अभी इंटरेस्ट ऑन कैपिटल क्या है, अभी बिजनेस के लिए क्या है, फर्म के लिए क्या है, उसके लिए तो हमारे क्या हो गया, एक्सपेंसेस होगा ना, क्योंकि उसको पार्टनर्स को देने पड़ेगा इंटरेस्ट ऑन कैपिटल, तो इसलिए हमारा कौन सी साइड में आएगा, डेबिट साइड में। अब ऐसे ही इंटरेस्ट ऑन पार्टनर्स लोन, अगर जो हमारे पार्टनर्स उन्होंने कैपिटल के अलावा अगर एडवांसेज या लोन जैसे फर्म को दे रखे हैं तो फर्म को उस पर भी हमारा क्या पे करना पड़ेगा, इंटरेस्ट पे करना पड़ेगा। तो इसका मतलब क्या हुआ, ये भी हमारे फर्म के लिए क्या है, एक्सपेंसेस है, खर्चा है, तो ये भी हमारा कहाँ आएगा, डेबिट साइड में। अभी किसी पार्टनर को अगर सैलरी हम दे रहे हैं तो ये भी क्या हमारा एक्सपेंसेस है, एक्सपेंसेस है तो ये भी हमारा क्या आएगा, डेबिट साइड में आएगा। ये बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू से हम करेंगे। कमीशन टू द पार्टनर, ये भी हमारा क्या हो जाएगा, हमारा एक्सपेंसेस हो जाएगा एक तरह से, ये भी हमारा डेबिट साइड में आएगा, ठीक है। अब इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग क्या है, इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग, ड्राइंग का मतलब क्या, अभी जो, जो हमारा पार्टनर है उसने फर्म में से पैसा निकाल रखा है, ठीक है, ड्राइंग वही होता है। तो अभी हम बिजनेस क्या करेगा, उससे इंटरेस्ट लेगा, लेगा तो वो बिजनेस के लिए क्या हो जाएगा, फ़ायदा हो जाएगा एक तरह से, ठीक है, गेन हो जाएगा या इनकम हो जाएगी, तो इसलिए ये हमारा कहाँ कहाँ आएगा, क्रेडिट साइड में। तो फिर इधर से हम बैलेंसिंग करेंगे, ठीक है, दोनों साइड से टोटल, तो जिस साइड का टोटल ज़्यादा होगा वो दोनों तरफ हम वो टोटल लिख देंगे, और फिर जहाँ कम होगा वो हमारा उसी, अगर इस तरफ कम है तो इस तरफ आ जाएगा जो बैलेंसिंग फिगर आएगी, और अगर डेबिट साइड की तरफ कम है तो इधर आ जाएगा, और वो हमारा क्या चला जाएगा, अगर हमारी क्रेडिट साइड ज़्यादा है तो इसका मतलब हमें प्रॉफिट हुआ, प्रॉफिट हुआ तो अब वो अब हमारा कहाँ चला जाएगा, पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट में, ठीक है। और अगर हमारी डेबिट साइड ज़्यादा निकलती तो इसका मतलब क्या होता है, मतलब कि अगर हमने टोटल किया तो डेबिट साइड ज़्यादा है तो इसका मतलब क्या है कि हमारा लॉस है, लॉस है तो फिर वो इधर आ जाता है पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट में, ठीक है। तो वो एक तरह से वो लॉस हमारा डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है। ये हमारी हो जाती बैलेंसिंग फिगर।
मैं आपको पी एंड एल अप्रोप्रिएशन अकाउंट को विद एग्जांपल के साथ एक्सप्लेन करूँगी जिससे आपको अच्छे से क्लियर होगा।
तो हमारा एग्जाम्पल है क्या कि हमारे थ्री पार्टनर्स है ए बी सी। उन्होंने क्या किया, setup a partnership firm on April first two thousand fifteen. A B C three partners है, उन्होंने एक पार्टनरशिप फर्म को सेटअप किया है और उन्होंने उसमें कितनी कैपिटल कंट्रीब्यूट की है, फिफ्टी थाउजेंड। ए ने फिफ्टी थाउजेंड की है, बी ने हमारी रुपीज़ फोर्टी थाउजेंड कैपिटल लगाई है और सी ने लगाई हमारी थर्टी थाउजेंड, ठीक है। And they they agreed to share the profit and loss in the ratio, और उन्होंने एग्रीमेंट किया है कि जो भी प्रॉफिट या लॉस होगा वो किस रेशियो में शेयर करेंगे, three is to one ratio में हमारा क्या होगा, उनका प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो होगा। और A is to be paid salary of rupees one thousand per month, और जो हमारा ए है वो क्या करेगा, सैलरी पे करेगा, ए को सैलरी दी जाएगी one thousand per month. And जो हमारा बी पार्टनर है उसको हमारा क्या मिलेगा, commission of rupees five thousand, हम उसको क्या देंगे, कमीशन देंगे। And interest on capital also provided, और ये भी हमारा एग्रीमेंट हुआ कि हम उनको क्या करेंगे, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल देंगे, किस रेट से देंगे, सिक्स परसेंट पर एनम से। और जो हमारा इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग है वो भी हमारी दी ली जाएगी, उनसे चार्ज की, किया जाएगा इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग। कैसे, ए से हमारा कितना है रुपीज़ टू सेवेंटी, बी से हम लेंगे वन एट्टी और सी से हम कितना इंटरेस्ट ऑफ ड्राइंग चार्ज करेंगे रुपीज नाइन्टी, ठीक है। जो नेट प्रॉफिट है फॉर the year के लिए हमारा गिवन है thirty five thousand six hundred sixty. तो ये हमारा क्वेश्चन गिवन है और क्वेश्चन में बोला गया है कि भी प्रिपेयर कीजिए profit and loss appropriation account और क्या दिखाना मैं distribution of the profit among the partners. ये मैंने शॉर्ट मतलब कि पूरा ना लिख के थोड़ा कम लिखा है कि भाई वो ज़्यादा टाइम लगेगा फिर पूरा अगर मैं एग्जांपल लिखूंगी, तो ये हमने मेन मेन जो पॉइंट है वे हमने लिख लिए। तो अब हम इससे क्या बनाएंगे अपना profit and loss appropriation account. तो profit and loss appropriation account के फॉर्मेट का तो हमें पता ही है, ये हमारी डेबिट साइड होती है और इधर हमारी क्या होती है, क्रेडिट साइड, ठीक है। और ये हमारे पर्टिकुलर्स अमाउंट रुपीज और पर्टिकुलर्स अमाउंट ये हमारा, ठीक है। तो अभी मैंने आपको लास्ट वीडियो में क्या बताया था कि जो हमारा profit and loss appropriation account होता है वो किससे स्टार्टिंग उसकी हम किससे करते हैं, उसकी हम स्टार्टिंग करते हैं जो नेट प्रॉफिट या नेट लॉस हमारा जो होता है। अभी हमारा नेट प्रॉफिट जैसे क्वेश्चन में गिवन है, नेट प्रॉफिट कितना हमारा thirty five thousand six hundred sixty. तो इससे स्टार्ट ये हमारा प्रॉफिट है, प्रॉफिट है तो हमारा किधर आएगा, क्रेडिट साइड में आएगा। तो हम इधर से करेंगे नेट
प्रॉफिट, ठीक है। स्टार्टिंग तो नेट प्रॉफिट हमारा कितना है, thirty five thousand six hundred sixty, ठीक है। उसके बाद अभी हम क्वेश्चन देखेंगे और करेंगे। तो क्वेश्चन में क्या दिया गया है कि बी ए बी सी हमारे थ्री पार्टनर्स है, उनकी कैपिटल है फिफ्टी फोर्टी थर्टी, ठीक है। आगे क्या कि भाई वे प्रॉफिट शेयर करेंगे किस रेशियो में, three is to one ratio में। तो इसमें हम, मैंने कल क्या क्या बताया था आपको, मीन्स लास्ट वीडियो मैंने आपको क्या बताया था कि भाई इसकी डेबिट साइड में वे सब आएंगे हमारे आइटम जो कि बिजनेस के लिए क्या है, एक्सपेंसेस है या लॉस है, ठीक है। और क्रेडिट साइड में वे आएंगे जो बिजनेस के लिए क्या है, इनकम है या गेन है। अब देखो जो हमारा इन, अब इसमें बोला गया है कि भी A, A is to be paid salary of rupees one thousand per month. A को हमें सैलरी पे करनी है। अब ए को हम सैलरी पे करेंगे तो वो एक फर्म के लिए या बिजनेस के लिए क्या होगा, एक्सपेंसेस होगा। एक्सपेंसेस होगा तो किधर आएगा, डेबिट साइड में। तो इधर हम लिख के दिखाएंगे कि एज सैलरी, ए को सैलरी पे करनी है। ए को हमें कितनी सैलरी करनी है, वन थाउजेंड पर मंथ, एक महीने की वन थाउजेंड है, तो हमारी वन ईयर की कितनी हो जाएगी, ट्वेल्व मंथ की कितनी हो जाएगी, ट्वेल्व थाउजेंड। तो ये इधर हमारा क्या आ जाएगा, ट्वेल्व थाउजेंड, ठीक है। उसके बाद क्या है, बी कमीशन, बी को हमने क्या देना, कमीशन। अब बी को अगर बिजनेस बी हमारा पार्टनर है उसको अगर हम कमीशन देंगे तो हमारे ये बिजनेस के लिए क्या हो जाएगा, वही एक्सपेंसेस, एक्सपेंसेस है तो ये हमारा कौन सी साइड में आएगा, डेबिट साइड में। अभी कमीशन कितना है, फाइव थाउजेंड, ठीक है। तो अब उसके बाद क्वेश्चन में देखते हैं आगे क्या है, interest on capital also provide. अब हमें उनको इंटरेस्ट ऑन कैपिटल भी देना, तो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल भी बिजनेस के लिए क्या है, एक्सपेंसेस है, तो वो भी हमारा कहाँ आएगा, डेबिट साइड में। तो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल, ठीक है, ये मैंने वैसे शॉर्ट में लिखा है। तो ए को तीनों को मिलेगा, बी को भी और सी को भी। तो ए का कितना होगा interest on capital, interest on capital कितना, सिक्स परसेंट। तो हम यहाँ पे मैं आपको निकाल के दिखा रही हूँ इंटरेस्ट ऑन कैपिटल। तो कैसे निकालते हैं ए का, ए का कैसे निकालूंगी, जितनी उसने कैपिटल लगाई है, कैपिटल कितनी लगाई उसने, फिफ्टी थाउजेंड, और जो रेट है हमारी रेट कितनी है, सिक्स परसेंट। तो इसको कैसे करते हैं, ऐसे ही करते हैं ना। तो ये हमारे क्या निकल के आएगा, अगर इसको मैं निकालूंगी तो ऐसे निकालूंगी हंड्रेड, ठीक है। ये वही ऐसे हमारा जीरो से जीरो गया, तो हमारा कितना आया उसका इंटरेस्ट ऑन कैपिटल ए का थ्री थाउजेंड, ठीक है। ऐसे ही बी का निकाल लेंगे, ठीक है। तो बी का कितने आएगा, अब बी की कैपिटल कितनी है, बी की कैपिटल है फोर्टी थाउजेंड, ये रही इधर बी की कैपिटल कितनी है फोर्टी थाउजेंड, ठीक है, और सी की कितनी है थर्टी। तो बी की हमारी फोर्टी, तो वही forty thousand into six percent, तो ऐसे निकाल लेंगे हम, तो कितना आएगा हमारा ट्वेंटी फोर हंड्रेड। अब सी की कैपिटल कितनी है, अभी मैंने बताया था थर्टी थाउजेंड, तो वही इंटू हंड्रेड, तो ये मेरा कितना आएगा rupees one eight hundred, ठीक है। तो ये हमारा बी का इंटरेस्ट ऑन कैपिटल है, ये हमारा सी का। तो अभी इसका हम टोटल करके लिख देंगे, तो ये टोटल हमारा कितना आ जाएगा, इधर आ जाएगा सेवेंटी टू हंड्रेड, ठीक है। अभी यहाँ तक हमारा क्वेश्चन है, अब आगे चलते हैं। Interest on drawing also charged on A B C, ठीक है। जो हमारे पार्टनर उसकी जो ड्राइंग है उस पर भी हमने इंटरेस्ट चार्ज किया है, वो कितना है, टू सेवेंटी, वन एट्टी और नाइन्टी। तो इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग क्या, वो हमारा जो बिजनेस है उसके लिए क्या है, उसके लिए तो भाई एक तरह से इनकम है, ठीक है। तो वो हमारा इनकम है, तो वो हमारे किधर आएगा, क्रेडिट साइड में। तो interest on drawing A, A की ड्राइंग पे हमारा कितना है इंटरेस्ट ऑन टू सेवेंटी, बी की पे कितना हमारा वन एट्टी, और जो हमारा सी है उस पे कितना वन नाइन्टी। तो ये टोटल हमारा कितना हुआ, इसको हम जोड़ लेंगे तो ये आ जाएगा हमारा फाइव फोर्टी, ठीक है। तो आगे चलते हैं, अभी आगे क्या, अभी क्वेश्चन में the net profit ये हमने इधर पहले ही ले लिया था, ठीक है। तो इस तरह से ये हमारा क्वेश्चन हुआ। अभी हम क्या करेंगे, टोटल करेंगे। तो जब हम बैलेंसिंग करेंगे तो देखेंगे कौन से साइड ज़्यादा हमारी, हमने देखा कि हमारी क्रेडिट क्रेडिट साइड जो है वो डेबिट साइड से ज़्यादा है। तो इधर हमने बैलेंसिंग की तो ये हमारा बैलेंस आ जाएगा thirty six thousand two hundred, ठीक है। जिस साइड का बैलेंस ज़्यादा वो दोनों तरफ लिख लेंगे हम, तो ये हमने दोनों तरफ लिख लिया है थर्टी सिक्स थाउजेंड टू हंड्रेड। अब क्रेडिट साइड ज़्यादा है तो इसका मतलब हमें क्या, फर्म को क्या हो रहा है, फर्म को प्रॉफिट हो रहा है। अब वो प्रॉफिट हम किस में डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे, अमंग द पार्टनर्स, ठीक है, पार्टनर्स ए बी सी में। तो वो बैलेंसिंग फिगर निकालेंगे, वो हमारी निकल के आएगी ट्वेल्व थाउजेंड। ये हमारी क्या है, ट्वेल्व थाउजेंड हमारी क्या है, बैलेंसिंग फिगर, ठीक है। ये बैलेंसिंग फिगर निकल के आई और ये हमारा क्या एक तरह से प्रॉफिट, ठीक है। प्रॉफिट को हम डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे हमारे जो पार्टनर्स हैं उनके कैपिटल अकाउंट में। तो यहाँ पे लिखेंगे हम शेयर ऑफ प्रॉफिट, जिसको कि हम ट्रांसफर्ड करेंगे, ट्रांसफर्ड टू कैपिटल अकाउंट, कि भाई ये जो प्रॉफिट है इसमें जिस जिस पार्टनर का जितना हिस्सा है उसको हम कहाँ पे ट्रांसफ़र करने जा रहे हैं, उनके कैपिटल अकाउंट में। तो यहाँ पे ए बी सी। अब इसको कैसे हम एक तरह से ए बी सी में डिस्ट्रीब्यूट करेंगे, क्योंकि क्वेश्चन में गिवन है, क्वेश्चन में क्या गिवन है, उनका एग्रीड रेशियो कि भी वे प्रॉफिट और लॉस को शेयर करेंगे, किस रेशियो में शेयर करेंगे, थ्री is to ratio one, ठीक है। इस रेशियो में वे हमारे क्या करेंगे, शेयर करेंगे। तो वो इसी इसी रेशियो में हम उसको निकाल के यहाँ लिख देंगे। वो कैसे निकालते हैं, अभी देखो, ए का शेयर, ए शेयर क्या क्या होगा प्रॉफिट में, जितना भी टोटल प्रॉफिट गिवन है वो लिखो। टोटल प्रॉफिट हमारा कितना है, ट्वेल्व थाउजेंड निकल के आया। अब ए का शेयर कितना है, ए का तो इनका रेशियो है three ratio two ratio one, ठीक है। तो ए का कितना है थ्री, तो थ्री ऊपर, और जो इनका जो टोटल है वो हम क्या लिखते हैं नीचे, तो इनका टोटल कितना हो जाएगा three plus two plus one six. तो इस तरह से हम शेयर निकालते हैं। अब इसको हम कट कर लेंगे तो ये कितने पे जाएगा हमारा टू, तो इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो three is to six thousand, तो ए का शेयर हमारा कितना आएगा सिक्स थाउजेंड, ठीक है। ऐसे ही हम बी का निकाल लेंगे। अब बी का कैसे निकालेंगे, वही टोटल प्रॉफिट हमारा ट्वेल्व थाउजेंड, बी का शेयर कितना टू, टू बाई सिक्स, तो इसको ये, वही ये टू पे जाएगा, तो इधर कितना आ जाएगा हमारा फोर थाउजेंड। ऐसे ही हम सी का निकाल लेंगे। सी का कितना रेशियो है वन, वन बाय सिक्स, तो ये कितना आ जाएगा टू थाउजेंड, ठीक है। तो इसको हम यहाँ पे दिखा देंगे, बी का फोर थाउजेंड निकाला हमने, सी का टू थाउजेंड, और ये हमारा ट्रांसफ़र हो जाएगा कैपिटल अकाउंट में। जब हम कैपिटल अकाउंट बनाएंगे तो उधर हम दिखा देंगे कि भी ए का प्रॉफिट है सिक्स, बी का फोर और सी का है टू थाउजेंड। तो इस तरह से हमारा क्या होता है, प्रॉफिट को हम डिस्ट्रीब्यूट करते हैं among the partners through profit and loss appropriation account. I hope आपको ये एग्जाम्पल से और अच्छे से क्लियर हुआ होगा कि profit and loss appropriation account कैसे बनाते हैं। तो आज के लिए इतना ही, थैंक यू। नेक्स्ट वीडियो में हम कैपिटल अकाउंट्स के बारे में सीखेंगे।